नमस्कार विद्यार्थी मित्रान नू आता आपन मेटोनिमी हाँ फिगर्स आफ स्पीच भगना रहुत। याठीकनी मेटोनिमी हाजो अलंकर आहे याचा आपन पहली डेफिनिशन भगुया आणि त्यानंतर एक्जम्पल समझूंगेने जा प्रयत्न करुया। So, let's start. When in a sentence there is association of two objects and one object is described as another, then there is use of मेटोनिमी. आता याचा अर्थ समझूंगेवी अविद्यर्थी मित्रान्नों, जर दिलेला वाक्यात दोन वस्तुन मदिल सहसबंद दिलेला असेल, आनि एका वस्तुला दुसरी वस्तुचे रूप दिलेले असेल, तर त्या ठीकानी मेटोनिमिया से मनतात। किवा एका द्या वस्तुचा किवा व्यक्तीचा उल्लेख हा प्रत्यक्ष पने न करता, त्या वस्तुची किवा व्यक्तीची सबंदित दुसरी वस्तुचा किवा व्यक्तीचा उल्लेख करने। तिस्री डेφिनिशन बगुए एखा दा शबद हा पूर्ळ ता हा एखा दा क्लास कि वो क्यो क्या गुड़ोः साथ हो आपर रेला अस तो कि वो त्या वस्तुचा प्रत्यक्षा उल्यक न करता ती चाशी सम्मान्दित असनार्या दुसर्या वस्तुचा उल्यक करने मंजे त्यास मेटोनिमिया से मंतत आता याटिकानी तुम्चा महिती साथी दोन तीन उधार न ग्योन तुम्हारा इधी सम्झावने से प्रहत्न के डिला है तो फर्स्ट एक्जम्पल बगुया दा पेन इस माइटर दैन दा स्वार्ड अथा अपने लाम हाईती है कि पेन काय काम करतो that we know that pain is writing we take the help of pain for writing आनि स्वार्ड मझे आपन देला तल्वार मनुशक्त क्यों एक ख़द मनुशक्त सो याटिकानी बगा कि sentence वापरतान कसा मतले the pain is mightier than the sword मझे तल्वारी पेक्षा ही pain हाँ खुप ताकत वर क्यों बल्वान पावर्फुल असतो पन याटिकानी जर मीनिंग आपन काड़ल ता कसो हुल pain represents writing and the sword represents violence मझे तल्वारी ने आपन समोर्चान ना काय करतो मारतो क्यों समपवतो से याटिकानी आपले लक्षा दिर की pain हाँ कोना ले रिप्रेजेंट करतो है writing ला आदब वेगड़ा पत्द दिने की pain ने आपन लीतो so we know that words are more powerful की शब्द है नेमिस का असताथ खुब बल्वान असताथ क्यों खुब strong असताथ powerful असताथ and effective than weapons अनि नकिस थे शसरा पेक्षाई सुद्धा जासता परिनाम करग असताथ so simple मधे बगा pain refers to written words pain हा को नाला refer करतो है लिहरेला शब्दान and sword to military force अनि तलवार को नाला करते जह अपली military असते क्यों अपली sign ने असता तेला ते represent करना जा प्रहतना करता बरबर याटिकानी number second it is not gold is it the sword it is not gold gold माझे याटिकाने gold नावे it's about the wealth आपला richness आपली श्रीमन्ती आपन किती पैशा वाल्या हुथ याचा अर्थ याटिकाने आपन घेवुशकत gold means wealth and sword चा अल्ड़ी तुमाल कर ले sword means here military force बरबर क्यों soldiers power number three a child is a father of man मझे याटिकानी used for all children and men in the world आदा है अल्ड़ी आपन figures of speech आप अधर ही बगित लेला है आँ तुम्चों लक्षा तईया शिलका आपन एला epigram मदे शिक लेला होत so here a word is used to represent a class or category मझे अपले लक्षा तईया कि बबाबा जर आपन sentence आदा समझञे है तो लगे used for all children and men in the world वाक्य वापर ले क्लिले आहे सु इंगरन साथे माझे एक ख़त है क्लास साथे क्लिप साथे क्यों एक ख़त है क्या लाधे क्या देगरी साथे सो ठीच भाधा वर्लो उस्ट रिप्रेजन्ट आथा क्लास ओर क्येटेगरी मज़ा आशाब पद्धतिने तुम्हाला हा मेटोनी मी जो आहे तुकाय कराई सा है लक्षात ठेवाई सा आहे खुब खुब धन्यवाद